तो जैसा कि लास्ट एपिसोड में हम लोगों ने देखा था कि जो सीन होती है वो सीओ से उसके पार्टी में जाने के लिए बोलती है, जिसपे फिर सीओ ये बोल के मना कर देता कि वो अकेला ही इस पार्टी में जाना चाहेगा और वो अकेला ही कंफर्टेबल ज़्यादा होता। अब इसके बाद इस एपिसोड के स्टार्ट में हम वहीं से शुरू होते हैं जहाँ पे सिर्फ सीओ उसको बोल रहा होता है कि वो अकेला ही इस पार्टी में जाना चाहेगा, जिसपे फिर जो सीन होती है वो उसे बोलती है हाँ मैं समझ सकती हूँ और मैंने तो ये सोचा था कि शायद हमारी जो पार्टी है वो अच्छी होगी क्योंकि लास्ट टाइम हमने जो फाइट किया था वो हमारे दोनों पावर्स के साथ बहुत ही अच्छी तरीके से हुई थी। जिसपे फिर जो सीईओ होता है वो उसको बोलता है अच्छा ठीक है तुम एक काम करो किसी और को जा करके फाइंड कर लो क्योंकि मेरे साथ अगर तुम जाओगे तो हो सकता है कि तुम बहुत ज़्यादा तकलीफ में हो जाओ। ये ऐसा सीईओ अपने मन में सोच रहा होता है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि जो सीन होती है वो फिर भी सीईओ को बोलती है कि ठीक है अगर तुम मेरे साथ टीम नहीं बनाना चाहते हो तो कोई बात नहीं, बट मैं तुम्हारे ही केयर में रहूंगी, ऐसा सीईओ को बोल देती है। जिसपे फिर सीईओ जो होता है वो भी उसे राइट बोल करके वहां से फिर जो उसका सप्लाई बॉक्स होता है वो लेने के लिए चला जाता है। अब ये जो सप्लाई बॉक्स है वो जो फेट एजेंसी है वो इन लोग को दे रही है, जिस सप्लाई बॉक्स के अंदर में इन लोग के पास एक ट्रेनिंग स्वॉर्ड होगी जिस जो है फर्स्ट इंसेक्टाइल ग्रेड की होती है और दो एचपी रिकवरी और दो माना रिकवरी की मेडिसिन मिल जाती है। अब ये सब लेने के बाद जो सीईओ होता है वो सोचता है कि ये बहुत ही हार्ड होता है कि स्टार्टिंग में ही हमें इस तरीके के जो इक्विपमेंट्स है वो मिल जाए और यही एक फ़ायदा है ट्रेनिंग होने का यहाँ पर भी। और ये जो एचपी रिकवरी मेडिसिन है ये बहुत ही ज़्यादा ही एक्सपेंसिव होती है और ये जो फेट एजेंसी है वो भी इन लोगों को वापस से रिफिल कर रहा है अगर ये खत्म हो जा रही है तो। अब हम वहीं पे देखते हैं कि जो बेक होता है वो भी सीईओ को रेडी हो रहा देखता है, तो वो सीईओ को फिर बुला करके बोलता है कि रुक जाओ सीईओ गैंग, मैं भी तुम्हारे साथ जाना चाहूंगा। जिसके बाद फिर जो बेक बोलता है कि मेरे साथ रुक जाओ, मैं भी तुम्हारा कॉमरेड बन के चला जाऊंगा साथ में, मुझे मत पीछे छोड़ के जाओ। ये देख करके जो सीईओ होता है वो अजीब सा शकल बना करके सोचता है कि ऐसा चीज कभी भी मेरे साथ पास्ट लाइफ में हुआ था नहीं, और मैं ऐसा ही प्रिटेंड करता हूँ कि मेरे साथ कभी भी ऐसा हुआ नहीं और मैंने इसकी बातों को कभी सुना नहीं। जिसके बाद हम देखते हैं कि जो बेक होता है वो सीईओ के कंधे पे हाथ रख करके उसे बुलाता है और उसे बोलता है कि रुक जाओ भाई, मैं भी तुम्हारे साथ जाना चाहूंगा। जिसपे फिर जो सीईओ होता है वो बोलता है क्या तुम मेरे साथ जाना चाहोगे, पर ऐसा क्यों है, ऐसा वो उससे पूछता है। जिसपे फिर जो बेक होता है वो उससे बोलता है कि मैं जो हूँ वो कंटिन्यूसली डेवलप हो सकता और मैं इस जो स्टोरी है उसका एक प्रोटैगनिस्ट हूँ और मैं इस स्टोरी में एकदम मेन लीड की तरह हूँ, ऐसा वो सीईओ को बोलता है। और वो बोलता है कि मैं तुम्हारे लिए कोई भी बोझ नहीं बनूंगा, मैं तुम्हारे हेल्प ही आऊंगा, तो क्या तुम मेरे साथ जो फर्स्ट रूम है उसमें जाना चाहोगे या नहीं। जो सुन करके जो सीईओ है वो बहुत ही ऑड सा एक एक्सप्रेशन देते हुए बोलता है कि मैं अकेले ही ज़्यादा कंफर्टेबल हूँ अकेले में। जिसपे फिर जो बेक होता है वो उससे बोलता है यार चलो यार अभी मैं तुम्हारे साथ सपोर्ट में रहूंगा और ऐसा भी तो नहीं है कि मैं बहुत ही ज़्यादा वीक हूँ, मैं तुम्हारे जरूर काम में आ जाऊंगा, ऐसा वो उसको बोल के मना रहा होता है। अब इसके बाद फिर जो सीईओ है वो सोचता है कि जो प्रोटैगनिस्ट था, ये जो सोच रहा है अपने आप को ये प्रोटैगनिस्ट है। अब मेरे पास्ट लाइफ में भी ऐसा कभी नहीं हुआ था, इसने तो मुझे इस तरीके से ट्रीट किया था कि मैं कोई ट्रैश हूँ, एक एक्स्ट्रा की तरह मुझे पास्ट लाइफ में इसने ट्रैश किया था, क्योंकि मैं उस टाइम में बहुत ही ज़्यादा वीक, और चलो मैं ऐसा सोचता हूँ कि ये ऐसा कभी हुआ ही नहीं और इसने शायद मिस्टेक से ही अभी भी मुझे स्ट्रॉन्ग समझ लिया है। और फिर वो सोचता है कि ऐसा बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल होगा अगर मेरे पास बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कॉमरेड होंगे, जैसे कि सिन और या फिर सीओ और बेक, दोनों ऐसे अगर टीम में बनाऊं तो बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद हो सकता है। अब फिर सोचता है कि सिन हुआ है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है, बट अगर वो मेरे साथ रहेगी तो ये ऐसा भी हो सकता है कि वो आगे जाके बहुत ज़्यादा अनहैप्पी हो और वो मर भी सकती है। बट ये डोक जोन के लिए ये चीज़ लागू नहीं होती है, और वैसे भी इसके साथ अगर कुछ भी हो तो मुझे क्या जाता है, ऐसा वो सोच रहा था। जिसपे फिर जो डोक होता है उसे बोलता है कि क्या तुम मेरे साथ जा रहे हो या नहीं जा रहे हो, वो ऐसा बार बार उससे पूछ रहा होता है। जिसपे फिर जो सीओ होता है वो भी उसको बोलता है हाँ ठीक है चलो हम दोनों साथ में इस रेट पे चलेंगे। जो सुन के जो बेक होता है वो बहुत ही ज़्यादा खुश रहता है और फिर वो सीओ से ये बोल करके वहाँ से जाता है कि वो अपना सप्लाई बॉक्स लेने के लिए जा रहा है। जिसके बाद हम देखते हैं कि जब बेक अपना सप्लाई बॉक्स लेने के लिए जाता है तो वहाँ पे जो सीन होती है वो भी वहाँ पे होती है, और फिर जो सीन बेक को देख रही होती है तो फिर बेक उससे बोलता है कि तुम मुझे इस तरीके से क्यों देख रही हो, क्या ये इस वजह से है कि तुम्हारा जो हीरो है उसने तुम्हें चूज नहीं किया और वो मेरे साथ पार्टी बना के इस रेड में जा रहा है। और फिर वो सिन को ऐसा बोल करके सीओ के पास जा रहा होता है, जो देख करके जो सिन होती है वो थोड़ा सा और फील कर रही होती है। अब इसके बाद हमें उस डंजन के एंट्रेंस के बारे में बताया था। अब इसके बारे में हमें बताया जाता है कि इस जो गेट है उसके एंट्रेंस में से घोस्ट और मेटल दोनों की जो प्रेजेंस है उसको फील किया जा रहा है। और फिर इसके बाद ये दोनों उस गेट में एंटर हो जाते हैं। तभी हमें बताया जाता है कि इस गेट का जो नाम है वो है नाइफ माउंटेन ऑफ हेल। अब इसके बाद फिर सीओ बोलता है कि ये जो सारे रूम है एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है एक हॉलवेज की तरह, और इन हॉलवेज में ऐसा है कि कहीं कहीं पे बहुत सारे ट्रैप्स हैं और इवन हर रूम के अंदर में एक मॉन्स्टर्स तो छुपे होंगे, बट ऐसा भी है कि कुछ कुछ जगहों पे एक सेफ जोन्स भी हैं। और अगर मुझे ये रूम पास करना है और ये गेट अगर पास करना है तो मुझे इस गेट की जल्दी से जल्दी जो एग्जिट है वो मुझे फाइंड करनी होगी। इसके बाद उनके Destny विंडो पे एक पॉपअप आता है कि ये जो हंट है वो नाइफ माउंटेन ऑफ हेल की वो चालू हो गई है। जिसके बाद हम सीओ और बेक दोनों को देखते हैं उस गेट के अंदर, जहाँ पे फिर सीओ उसको बोल रहा होता है बेक को कि ऐसा है कि ये जो पॉइंट है वो अभी सेफ जोन की तरह है और हमें अगर इस रेट को जल्दी से जल्दी फिनिश करना है तो हमें एग्जिट को जरूर खोजना होगा। जिसपे फिर बेक बोलता है ये बहुत ही अच्छी बात है, तो चलो हम लोग स्टार्ट कर देते हैं। जिसपे फिर वो दोनों आगे जा रहे होते हैं तो जो सीईओ होता है वो जाते हुए सोचता है कि मैं बहुत ही ज़्यादा खुशनसीब हूँ क्योंकि ये जो स्ट्रक्चर्स है वो कभी भी चेंज नहीं हुए मेरे पास्ट लाइफ के हिसाब से, और ये अभी भी वैसे ही हैं जैसे मेरे पास्ट लाइफ में थे, जो कि मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होगा। हम तभी देखते हैं कि जो बेक होता है वो उसको बोलता है कि यहाँ पे जो डिमोनिक मॉन्स्टर्स है वो हर जगह पर ट्रैप है, तो क्या वो अचानक से कहीं से भी निकल के आ जाएंगे, वो ऐसा सीईओ से पूछ रहा होता है। हम तभी देखते हैं कि जो बेक होता है वो आगे जाते हुए एक ट्रैप को एक्टिवेट कर देता है, जिससे फिर सीईओ उसे बचा लेता है। अब वो उस ट्रैप को देख करके जो बेक होता है वो बहुत ही ज़्यादा चमकती हुई आंखों से उसे देख रहा होता है, क्योंकि वो एक नोवेल राइटर है तो वो इस तरीके के क्लासिक ट्रैप्स को बहुत ही ज़्यादा पसंद करता है। और फिर वो बोलता है कि इस तरीके की जो क्लासिक थिंग्स है वो मेरे को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। जिसके बाद हम देखते हैं कि सीओ उसे वहाँ पे ही छोड़ करके आगे जा रहा होता है, तो फिर वो सीओ को रुकने के लिए बोल के वहाँ पे फिर उसके पीछे पीछे जाने लगता है। यहाँ पे हम देखते हैं कि वो दोनों जब आगे जा रहे होते हैं तो जो बेक होता है वो सीओ से पूछता है मुझे नहीं लगता यहाँ पे कोई ट्रैप्स है और तुम जहाँ से भी जा रहे हो वहाँ पे कोई भी ट्रैप नहीं है, और तुम्हें कैसे पता चला कि वहाँ पे कोई ट्रैप था, तो मुझे लग रहा है कि तुम बहुत ही ज़्यादा लकी हो। जिस पे फिर सीओ बोलता है कि मैं बहुत ही ज़्यादा अनलकी हूँ अगर तुम मेरे बारे में पता करना चाहोगे तो। जिसके बाद हम देखते हैं कि वो दोनों एक गेट के पास में आ जाते हैं जहाँ पे कुछ मॉन्स्टर्स होते हैं। अब जिसके बाद फिर वो कुछ मॉन्स्टर्स को देखते हैं जो बोलता है कि ये जो है वो हमारे एक्सपीरियंस पॉइंट में काउंट हो जाएंगे और अगर हम दो हैं तो ये कुछ हमारे एक्सपीरियंस पॉइंट यहाँ पे डिवाइड भी हो जाएंगे। जिसपे बेक जो बोलता है हाँ मुझे लगता है कि ऐसा ही होगा और मैंने ये मैनुअल में भी पढ़ा था कि एक्सपीरियंस पॉइंट अगर जितने भी बंदे होंगे टीम में उनके हिसाब से डिवाइड होता है। अब जिसके बाद हम देखते हैं कि वो जो मॉन्स्टर्स हैं वो एक गोस्ट स्केलेटन्स होते हैं जिनका जो रैंक होता है वो फर्स्ट इंसेक्टाइल ग्रेड पे होता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि जो बेक होता है वो रेडी हो रहा होता है उस पर अटैक करने के लिए, क्योंकि वो सोचता है कि ये सिर्फ एक इंसेक्ट्स की तरह है और वो इंसेक्ट जो पिछली बार आए थे उनसे थोड़े ही से ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होंगे, ऐसा बोल के वो फिर रेडी हो रहा होता है। पर हम देखते हैं कि जो सीओ होता है तब तक में वो अपने फायर बॉल का यूज़ करके उस पर अटैक कर देता है, जिससे कि जो मॉन्स्टर्स होते हैं वो उनकी तरफ अट्रैक्ट होने लगते हैं और वो उस पैसेज में आ रहे होते हैं। जिस पे फिर जो बेक होता है वो बोलता है कि ये जो पैसेज है वो बहुत ज़्यादा स्मॉल है, तो इतने ज़्यादा नंबर में अगर ये मॉन्स्टर्स हैं तो वो इसमें जाके जरूर अटक जाएंगे और तुम बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट हो जैसा कि मैंने सोचा था, ऐसा वो सीओ के लिए बोल रहा होता है। जिस पे फिर सीओ होता है वो बोलता है कि अगर तुम इसी तरीके से नॉनसेंस बातों को बोलना चाहते हो तो प्लीज़ तुम यहाँ से जा सकते हो। और ये बोल करके वो फिर अपने तलवार को निकाल के उन मॉन्स्टर्स पे अटैक कर देता है और उस मॉन्स्टर्स को मार रहा होता है। जिस पे हम देखते हैं वो दोनों ही मिल करके अब मॉन्स्टर्स को मार रहे होते हैं। जिस पे फिर जो बेक होता है वो उसको बोलता है कि मैं तुम्हें अकेले ही सारे ही मॉन्स्टर्स को मार के अकेले अकेले एक्सपी नहीं लेने दूंगा, ऐसा बोल के वो फिर आगे मॉन्स्टर्स को मारने के लिए चला जाता है। जिस पे हम देखते हैं कि वो लोग काफी ज्यादा मॉन्स्टर्स को मार लेते हैं और जिन मॉन्स्टर्स को मारते हुए बेक बोलता है कि ये बहुत ज्यादा फन है कि मैं इन सारे मॉन्स्टर्स को मार पा रहा हूँ। जिसके बाद हम देखते हैं कि थोड़ी देर बाद वो उन सारे मॉन्स्टर्स को मार देते हैं। जिसपे फिर जो बेक होता है वो उसको बोलता है कि ये अब बहुत ही ज्यादा बोरिंग हो गया है क्योंकि ये जो मॉन्स्टर्स थे वो उतने भी ज्यादा स्ट्रांग नहीं थे और तुम्हें क्या लगता है कि मैंने तो कुछ हंड्रेड से ज्यादा मॉन्स्टर्स को मार दिया होगा और मैं बहुत ज्यादा इसकी वजह से टायर्ड भी फील कर रहा हूँ। जिसपे फिर जो सीओ होता है क्या तुम बहुत ज्यादा परेशान हो कि ये इतने सारे वीक मॉन्स्टर्स हैं, इस वजह से बेक बोलता है कि ऐसा तो नहीं है बट ये जो मॉन्स्टर्स है वो बहुत ज्यादा वीक है और ये उतने भी ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, ऐसा बोल के वो फिर अपने नाइफ को अंदर रख रहा होता है। जिसके बाद फिर वो बोलता है कि मैंने तो कुछ फाइट को भी लर्न किया था, अगर ऐसा हो कि मैं अगर किसी बुक में ट्रांसमाइग्रेट कर देता हूँ, इस वजह से मैंने बहुत ही ज़्यादा जो स्वॉर्डमैन है उनको भी सीखा हुआ था। अब ये सुन करके जो सीओ होता है वो बहुत ही अजीब सी शक्ल बनाते हुए बोलता है कि हाँ ये जो चीज़ है ट्रांसमाइग्रेट होने वाली चीज़ वो तुम ही सोच सकते हो। और उसके बाद फिर हम देखते हैं कि जो बेक होता है वो सीओ से पूछता है कि सबसे जो इंपॉर्टेंट बात है वो मुझे ये बताओ कि तुम्हें पहले से ही कैसे पता चल जाता है कि यहाँ पे ट्रैप है और मैं तुम्हारे बारे में बहुत ही ज़्यादा क्यूरियस हूँ क्योंकि मैंने जब से तुम्हें देखा है तुम कुछ ना कुछ चीज़ छुपा रहे हो और कहीं ऐसा तो नहीं है कि तुम कोई एक रिग्रेसर हो या फिर एक रिटर्नर या फिर एक रीइंकार्नेटर जैसा, हाँ तुम इन सभी लाइन में से कोई एक तो नहीं है। जो सुन करके जो सीईओ होता है वो बहुत ही ज़्यादा शौक हो जाता है और फिर पूरी तरीके से अजीब सी शक्ल बना करके वो उसे देख रहा होता है। जिसपे फिर जो सीईओ होता है वो बोलता है कि अगर तुम इसी तरीके की जो नॉनसेंस बातों को बोलना चाह रहे हो तो यहाँ से चलो। जिसपे फिर वो उसको आगे लेकर के धक्का मार के ले जा रहा होता है और बोलता है कि अगर इसी तरीके की जो बातें बोल के तुम अपना टाइम वेस्ट करना चाहते हो तो प्लीज़ यहाँ पे स्टॉप हो जाओ और हमें आगे से जल्दी ज़्यादा होगा, क्योंकि जो गेट है उसे हमें एग्जिट को भी फाइंड करके क्लोज करना है। जिस पे फिर बेक बोलता है कि मैं ये जोक नहीं कर रहा हूँ और तुम बहुत ही ज़्यादा यूनिक हो और तुम्हें पता भी चल जाता है सारे ट्रैप्स के बारे में, और तुम जो हो वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंजली यहाँ पे काम होते हो और बहुत ही जल्दी एक क्विक एक्शन ले लेते हो और तुम जो डिमोनिक मॉन्स्टर्स है उनको भी देख करके स्कैर नहीं हुए। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम कहीं ना कहीं कोई एक रीटा रीइंकार्नेटर जैसे हो। जिससे फिर जो सीईओ होता है वो उसको बोलता है कि मैं तो छोटा था तो मैंने बहुत ही सारे गोस्ट को देखा था और उनकी मूवीज देखा करता, इस वजह से जो मेरा बचपन है वो बहुत ही ज़्यादा ऐसा रहा, तो मैं इस वजह से इन सब चीज़ों से अभी डरता नहीं हूँ। जिस पे फिर जो बेक होता है वो बोलता है कि मैं भी तुम्हारे जो बचपन है उसके लिए बहुत ज़्यादा क्यूरियस हूँ कि वो कैसा रहा होगा। जिसपे हम देखते हैं कि वो लोग आगे चलते चलते एक ट्रैप को एक्टिवेट कर देते हैं, जिससे फिर जो सीईओ होता है वो बेक को आगे धक्का दे करके उसे बचा लेता है, बट वो खुद उस ट्रैप में फंस जाता है। जिसपे हम देखते हैं कि वो सीधा ही उस ट्रैप में नीचे की ओर गिर रहा होता है। अब यहीं पे ये जो एपिसोड है वो हमारा एंड होता है। तो अब हम नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे कि क्या जो सीईओ है उस ट्रैप से निकल पाएगा और क्या जो बेक हो वो सीईओ को बचाने के लिए कुछ करेगा या नहीं। तो चलो देखते हैं नेक्स्ट एपिसोड। अब अभी तक अगर आपने ये वीडियो देखा है तो प्लीज़ एक वीडियो को लाइक कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें। Thank you for watching.